नमस्कार दोस्तों, Smart Tech Solution में आपका स्वागत है आज हम Xiaomi के Redmi 3S मुबाइल के बारे में बात करने हैं वाले ये मुबाइल कम कीमत वाला फोन है जो Xiaomi कमपनी द्वारा भारत में लाँच किया गया है ये इस मुबाइल की कीमत भारत में 6,999 रुपीज रखी गई है ये मुबाइल तीन अलग-अलग कलर में उपलब्द है गोल्ड, सिन्वर, डार्क, ग्रे यहाँ पर देख सकते हूँ ये Made in India फोन है यहाँ पर बॉक्स पर मुबाइल के कुछ फीचर लिखे गए है कॉलनम, स्नैप डागम, 430 ओक्टावर प्रोसेसर है 5 इंचेस का डिस्प्ले, 13 मेगा पिक्सल प्राइमरी कैमेरा, 5 मेगा पिक्सल सेकेंडी कैमेरा 4000 मेगा हाट्स की लिथियम आयन पॉलिमर बैटरी है इस फोन की किमट 6999 यहाँ पर प्रिंट की गई है बॉक्स के अंदर एक आडप्टर, USB, केबल, यूजर गाइड और वारंटी कार्ड है यहाँ पर आप देख सकते हो, सार वैल्यू मेंशन की है, सार वैल्यू हेड 0.617, बॉड़ी बॉड़ी वैल्यू 0.4299 डबलू पर केजी ओके चलो, बॉक्स खोल के देखते हैं, मॉबाइल हैंड सेट के साथ कंपनी दोरा क्या क्या आसेसरी प्रोवाइड की है मॉबाइल हैंड सेट यह डॉक्मेंटेशन पार्ट है, सीम ट्रेय रिमोवल पी यह चार्जर है यूएजबी केबल, यह सब हम बाजू में रखते हैं और हैंड सेट के बारे में बात करते हैं, आप देख सकते हो, इसका जो लूक और फिल बहुत ही अच्छा दिया गया है, यहां पर देख सकते हो, पावर बटन दिया गया है, जिससे आप स्विच आउन स्विच आप कर सकते हो, वॉल्यूम जोकर से, आवाज कम या ज्यादा कर सकते हो, यहां पर 3.5 mm headphone jack दिया गया है, यहां पर आप देख सकते हो, sim tray दिया गया है, यह एक dual sim phone है, hybrid phone है, यहां इसमें micro sim और second slot में nano sim यूज कर सकते हो, आपको second sim tray में आप एक टो nano sim या micro SD memory card यूज कर सकते हो, यहां पर देख सकते हो, IR blaster दिया है, जिससे आप कोई भी electronic चीज को आप remote कर सकते हो, जैसे की TV AC, यहां पर देख सकते हो, USB port दिया गया है, इससे आप phone charge कर सकते हो, computer को connect कर सकते हो, यह phone OTG compatible है, जिससे आप OTG cable के दौरा, आप pendrive connect कर सकते हो, यहां पर mic दिया गया है, आगे हम display के बारे में बात करता है, fine chest का display आता है, यह phone में, 1280 by 720 pixel resolution HD IPS display आता है, ओके, आप देख सकते हो, यहां पर कुछ शॉटकट्स दिये हैं, mobile data, wifi, torch, silent, brightness, airplane mode, screenshot, brightness कम या ज्यादा कर सकते हो, यहां से, ओके, आगे हम बात करते हैं, प्रोसेसर के बारे में, कॉलकॉम स्नाप्ड्राइगन 430 64-bit 1.4 GHz का octa-core processor दिया गया है, हम setting में जाके, जाके, प्रोसेसर के बारे में, जान सकते हो, ओके, यहां पर देख सकते हो, octa-core max 140 GHz प्रोसेसर है, ओके, यहां पर internal memory के बारे में, दिया है, 16 GB internal memory है, आप microSD memory card यूज़ करके, 128 GB तक space बड़ा सकते हो, okay, RAM के बारे में देख सकते हो, 2 GB का RAM दिया गया है, okay, इस phone में सबसे बड़ी खासियत है battery backup, phone में 4,100 mAh की lithium ion polymer battery दी गई है, जिससे आप ज़्यादा देर तक phone यूज़ कर सकते हो, इस phone में non removable battery का उपयोग किया गया है, आप battery के बारे में देखना चाते हैं, तो यहाँ पे battery में आके आपको उसके बारे में पता चलेगा, यहाँ पे देख सकते हो, 4000 mAh का battery है, 54% जो battery का status बता रहा है, कितनी देर तक चल सकती है, यहाँ पे आप देख सकते हो, power saver mode है, जिससे आप कम battery में भी ज़्यादा देर तक phone चालू रख सकते हो, ओके, आगे हम बात करते हैं, camera के बारे में, यहाँ पे देख सकते हो primary camera है, जो 13 MP है, यहाँ पे LED flash दिया गया है, ओके, यहाँ पे देख सकते हो secondary camera, जिससे हम selfie camera भी कहते है, ओके, primary camera जो है, वो 13 MP दिया गया है, उसमें F 2.0 aperture, 5P lens element और phase detection autofocus यह features available है, primary camera से मैंने कुछ images अलड़ी निकाल के रखी जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, यहाँ पे देख सकते हो, मैंने primary camera से photos निकाल यह, है, ओके, इस camera से आप HD, Full HD recording 1920 by 1080, resolution at 30 frames per second पे कर सकते हो, ओके, यहाँ पे secondary camera, camera जिसे हम selfie camera भी कहते हैं, 5 megapixel का secondary camera दिया गया है, आगे हम बात करते हैं operating system के बारे में, यह phone में android 6.0.1 marshmallow android version दिया गया है, यहाँ पे आप देख सकते हो, android version 6.0.1 marshmallow, यहाँ पे tap करने से आपको पता चल जाएगा, यह marshmallow का symbol है, इसके साथ ही Xiaomi के तरफ से उनका खुद का user interface प्रोवाइड किया गया है, यहाँ पे देख सकते हो, Yama UI version 8.0, ओके, आगे हम phone के कुछ features के बारे में बात करते हैं, यह phone 3G, 4G, 2G, 4G LTA network को support करता है, उसके साथ ही इस phone में Bluetooth 4.1, Wi-Fi, USB, GPS, OTG को भी support करता है, इसके साथ ही, यह phone में कुछ sensor दिये गए है, Ambient Line sensor, Proximity sensor, E-Compass sensor, ओके, आपको मैंने phone के बारे में बताया है, वह अच्छा लगा हो, तो वीडियो को like, share और comment करना मत भूलना, और सबसे महत्वपूर्ण बात, मेरा channel subscribe करना, मत भूलना, channel subscribe करने से मेरी तरफ से, जो भी आगे वीडियो upload होगे, उसके बारे में आपको notification आएगा, मेरा वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद, भी आपका